हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप? आज हम History का फिफ्थ चैप्टर करने वाले हैं जिसका नाम है Mass media in History। इसके हम क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। लेकिन इससे पहले अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको हमारे नए नए वीडियोस मिले। और इस वीडियो से पहले मैंने बाकी चैप्टर्स दे दिए, अगर आप नहीं देखो तो देख लो। और इस वीडियो के कमेंट सेक्शन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने एक प्लेलिस्ट का लिंक दिया है, उस पर आप क्लिक करोगे तो आपको 10th Std के सारे वीडियोस मिल जाएंगे। ओके, चलो अभी स्टार्ट करते हैं, देखते हैं क्या एक्सरसाइज में। यहाँ पे देखो, अभी एक्सरसाइज में आपको क्या दिया हुआ है। एक्सरसाइज में आपको पहले है choose the correct option from the given option and complete the statement. पहला क्या है देखो आपको, the first English newspaper in India was started by, तो आपका आंसर क्या रहेगा ए, जे-, जेम्स ऑगस्टस हिकी, ये आपका आंसर है। ओके, सेकंड क्या है देखो, television is an dash medium, तो आपका आंसर क्या रहेगा ऑडियो विजुअल, सी आपका आंसर है। ओके, आगे देखते हैं, आगे देखो आपको क्या है, बी में identify and write the wrong pair in the following set. पहला क्या है देखो इसमें प्रभाकर, तो देखो इसका क्या है देखो आचार्य पी के आत्रेय, ये आपका रॉन्ग है, ठीक है। इसको कट करके आपको क्या लिखना है, भाऊ महाजन, ठीक है, भाऊ महाजन आपको लिखना है। सेकंड क्या है दर्पण, इसका क्या है देखो बाल शास्त्री जांभेकर, ये आपका राइट है। थर्ड है आपका देखो दीन बंधु, इसका क्या है कृष्ण राव बाल, अ, भालेकर, ये आपका राइट है। थर्ड क्या आपका केसरी, सॉरी फोर्थ क्या आपका केसरी, इसका क्या है बाल गंगाधर तिलक, ये आपका राइट है। ओके, आगे देखो अभी आपको क्या दिया है सेकंड में आपको राइट शॉर्ट नोट्स। इसमें पहला क्या है देखो the role of newspaper in the Indian struggle for independence. इसका आंसर देखो आपको कहाँ कहाँ पर आएगा, पेज नंबर 32, 33 और 34 पर आएगा। ये आंसर मैंने बहुत बड़ा आंसर है ये, लेकिन मैंने ट्राई किया है छोटा करने का इसको। तो देखो मैं आपको बताता हूँ, पेज नंबर 33 पर चलते हैं, अ, 32 पर चलते हैं। यहाँ पे देखो पेज नंबर 32 पर यहाँ से स्टार्ट होएगा आपका। यहाँ पे देखो पहला पॉइंट आपका क्या रहेगा, पहला पॉइंट आपका रहेगा यहाँ पे, अ, बंगाल गैजेट। इसमें देखो क्या लिखना है आपको, first the, the first English newspaper of India was printed on twenty ninth, twenty ninth January 1780। It was named as Calcutta General Advertiser और Bengal Gazettes. It was started by James Augustus Hicky. उसके बाद आपको नेक्स्ट में आना है दर्पण लिखना है। दर्पण में फिर क्या लिखना है, the newspaper Darpan was started in 1832 in Mumbai. Bal Shastri Jambhekar was the editor of Darpan. The news printed in Darpan can be reviewed to know about the political economic sorry the news, uh, printed in the Darpan can be reviewed to know the about the political, economic, social and cultural events of the of those times. ये हो गया। उसके बाद आपको आगे आना है, यहाँ पे देखो इसमें तो आपको क्या लिखना है, this newspaper was started by Bhau Mahajan, the history of French Revolution and Shatpatre, the letters by Lokhitwadi, Gopal Hari Deshmukh aimed at creating social awareness were published in the in this newspaper. उसके बाद आपको आगे आना है यहाँ पे, इसमें देखो फिर आपको एक हेडिंग डालना है क्या, केसरी एंड मराठा है। इसमें आपको यहाँ से पॉइंट्स लिखने हैं। ये देखो आपको नेक्स्ट पेज पे आना है, ये आपका लास्ट रहेगा। क्या लिखना है इसमें देखो, Gopal Ganesh Agarkar and Bal, Bal Gangadhar Tilak started these papers in 1881. They spoke about the social and political issues of that period. Kesari began to publish articles about the nationwide situations, books in the native languages and political politics in England. यहाँ पे आपका 2.1 कंप्लीट हो गया, ठीक है। इतना आपको लिखना पड़ेगा तभी आपको मार्क्स अच्छे से मिलेंगे। ओके, आगे चलते हैं, अभी देखते हैं आपको सेकंड में क्या दिया हुआ है। यहाँ पे देखो सेकंड में क्या है आपको, why do we need mass media, इसका आंसर है पेज नंबर 35 पर। चलते हैं पेज नंबर 35 पर। यहाँ पे देखो आपको यहाँ पे हेडिंग दी हुई है why do we need mass media. इसमें आपको देखो कैसे लिखना है, आपको पहला पॉइंट लिखना है we need mass media to facilitate, uh, the free flow of information to all strata of the society. पहला पॉइंट हो गया। सेकंड पॉइंट में आपको लिखना है editorials, various columns and supplements are essential parts of newspapers. Second point हो गया। थर्ड पॉइंट आपको लिखना है readers are also ensured of a platform to voice their opinions. ये हो गया थर्ड पॉइंट। फोर्थ पॉइंट आपका रहेगा newspapers can um, can help in making the democracy stronger. उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आपका रहेगा television is an audio visual medium. It was possible for this medium to cross the inherent limitations of newspaper and the radio and show the actual visuals of an event to people. उसके बाद आपका लास्ट पॉइंट क्या आएगा, so far there is no there is no other alternative to television for watching an event as it actually happened. तो यहाँ पे आपका ये आंसर कंप्लीट हो गया, ठीक है। अभी आगे देखते हैं आपको क्या दिया हुआ है। यहाँ पे देखो अभी आपको थर्ड में क्या दिया हुआ है, थर्ड में आपको mass media and professional opportunities, इसका आंसर है पेज नंबर 35, 36 और 37 पर, ठीक है। ये भी थोड़ा बड़ा आंसर है, इसको हम शॉर्ट करके लिखने का ट्राई करते हैं। ओके, चलते हैं पेज नंबर 35 पर। यहाँ पे देखो पेज नंबर 35 पर, तो यहाँ पे देखो आपका आंसर यहाँ से स्टार्ट होएगा। इसमें आपका 3.2 का भी आंसर है, वो हम आगे देखते हैं कितना आपको पॉइंट लिखना है कितना नहीं लिखना है, वो मैं आपको बताऊंगा। देखो आपका स्टार्ट होगा यहाँ से 2.3। पहला पॉइंट क्या रहेगा, newspapers have to fulfil the task of providing fresh news to its readers. ये हो गया आपका पहला पॉइंट। सेकंड पॉइंट रहेगा it is also necessary to unfold the background of an event in the news. ये हो गया सेकंड पॉइंट। आपका थर्ड पॉइंट रहेगा, यहाँ पे सेकंड पॉइंट हो गया। थर्ड पॉइंट क्या रहेगा, at such times newspaper have to resort to history. उसके बाद आगे पेज पे आपको आना है, यहाँ पे देखो यहाँ से आपको अगेन यहाँ से स्टार्ट करना है। नेक्स्ट पॉइंट क्या आएगा आपका, थर्ड पॉइंट जो रहेगा, newspapers print columns about historical information appearing under heading such as 50 years ago और 100 ईयर्स अगो एक्सेट्रा। उसके बाद आपको नेक्स्ट पॉइंट लिखना है, such columns are based on historical documents और रिटन हिस्ट्री। उसके बाद आपको नेक्स्ट पॉइंट लिखना है, these columns provide historical information about economic, social, political events in the past and also of historical significance. उसके बाद आपको आगे आना है, यहाँ से आपको एक पॉइंट लिखना है। देखो क्या, newspapers occasionally publish supplements to the regular edition और स्पेशल इश्यूज। उसके बाद आपको यहाँ पर आना है, यहाँ पर देखो यहाँ से एक और, और पॉइंट ऐड करना है, क्या रहेगा, on such occasion newspapers highlight the event through various articles, editorials, columns like what happened in history on this day, reviews etcetera. The knowledge of history is essential for writing of such type. उसके बाद देखो आपका लास्ट में जो आपको लिखना है, यहाँ से देखो, यहाँ से आपका स्टार्ट होगा, क्या रहेगा, serial about ancient monuments, forts, histories of empires and also the history of, uh, culinary arts are watched by a large number of people with great interest. People with deep knowledge of history in the respective field are sought out in all the fields mentioned above. यहाँ पे आपका 2.3 कंप्लीट हो गया, ठीक है। इतने पॉइंट्स आपको इसमें लिखने हैं। आगे देखते हैं अभी आपको क्या दिया हुआ है। यहाँ पे देखो अभी थर्ड में क्या है, explain the following statements with reasons. इसमें फर्स्ट क्या है देखो, any information received through mass media needs to be reviewed critically. तो इसका आंसर आपका पेज नंबर 35 पर है, ठीक है। तो पेज नंबर 35 पर चलते हैं। इसका देखो आंसर यहाँ पर है आपका, आपका स्टार्ट होएगा यहाँ से। पहला पॉइंट देखो आपको क्या लिखना है, पहला पॉइंट आपको लिखना है any information received through mass media needs to be reviewed critically. पहला पॉइंट हो गया। सेकंड पॉइंट आपका रहेगा द न्यूज और information in the media may not always represent exact truth. Second point होगा। थर्ड पॉइंट होगा we need to scan it very carefully, there is a very famous event of unauthentic information appearing in print in Germany. जो गया थर्ड पॉइंट। फोर्थ पॉइंट रहेगा देखो आपको Stern, a German weekly magazine had purchased a number of so called hand written diaries of Adolf Hitler. Fifth point आपका रहेगा it sold them to various publication companies, the diaries were verified for their authenticity and subsequently the news appeared in the print. उसमें नेक्स्ट पॉइंट आपको लिखना है, however later those diaries were proved to be fraud. It become apparent from this example that we need to be very careful about the, uh, information published by the media. यहाँ पे आपका ये आंसर कंप्लीट हो गया। ओके, आप चाहिए तो आप ये इस पॉइंट को सेपरेट लिख दो, ठीक है, ये लास्ट पॉइंट बना देना। ओके, आगे देखते हैं अभी।
अभी देखो आपको 3.2 में क्या है, knowledge of history is essential for newspaper articles. इसका आंसर है आपको पेज नंबर 36 पर, ठीक है। तो पेज नंबर 36 पर चलते हैं। पेज नंबर 36 में आपका ये आंसर स्टार्ट होगा पेज नंबर 35 से, ठीक है। ये आपका 35 और 36 दोनों पर है, ठीक है, पेज नंबर 35, 36। तो चलो पेज नंबर 35 पर चलते हैं पहले। यहाँ पे देखो, अब देखोगे यहाँ से आपका 3.2 का स्टार्ट हो रहा है आंसर। आपको इसमें देखो क्या लिखना है, पहले आपको सेम लिखना है जैसे हमारा 2.3 में था। क्या रहेगा, newspapers have to fulfil the task of providing fresh news to its readers. ये हो गया पहला पॉइंट। सेकंड पॉइंट आपका रहेगा, it is also necessary to unfold the background of an event in the news. ये सेकंड पॉइंट हो गया। थर्ड पॉइंट होगा, at such times newspaper have to resort to history. उसके बाद नेक्स्ट पेज पे आपको आना है। यहाँ पे देखो नेक्स्ट पेज पे आपको ये लिखना है। इसमें देखो क्या लिखना है, newspaper print columns about historical information appearing under heading such as 50 years ago और 100 years ago etcetera. Such columns are based on historical documents और रिटन history. नेक्स्ट पॉइंट आएगा, these columns provide historical information about economic, social, political events in the past and also events of history, of historical significance, ठीक है। उसके बाद आगे आपको आना है, यहाँ पे देखो ये पैराग्राफ आपका लास्ट रहेगा। इसमें देखो पहले आपको क्या लिखना है, यहाँ पे आपको नेक्स्ट पॉइंट लिखना है, in order to be able to publish a newspaper supplements और a special issue to to commemorate the occasion one needs to review its history. उसके बाद आपका लास्ट पॉइंट क्या रहेगा, यहाँ से क्या रहेगा, on such occasions newspapers highlights the event through various articles, editorial column like what happened in the history on this day, review etcetera. The knowledge of history is essential for writing of such type. यहाँ पे आपका ये आंसर कंप्लीट हो गया, ठीक है। इसका देखो अगर आप देखोगे तो 2.3 भी आपका बहुत कुछ सेम था इसमें 3.2 से, तो आपको लर्न करने में आसानी होगी, ठीक है। बड़ा आंसर है लेकिन दोनों आंसर सेम है तो आपको कम समय लगेगा लर्न करने में, ओके। आगे देखते हैं क्या है, लास्ट में आपको क्या दिया हुआ है, television is the most popular medium. इसका आंसर है आपका पेज नंबर 36 पर, ठीक है। तो पेज नंबर 36 पर देखो यहाँ पे आ जाओ, तो आप देखो स्टार्ट, स्टार्ट कहाँ से करोगे आंसर, यहाँ से। क्या रहेगा आपको, पहला पॉइंट आपको क्या लिखना है, television channels also telecast programs based on history. पहला हो गया आपका, ये पहला पॉइंट हो गया। सेकंड पॉइंट आपका रहेगा, Doordarshan and other television channels help in creating interest in history among people through their historical shows and serials. Second हो गया। थर्ड पॉइंट आपका रहेगा, the mythological and historical serials like Ramayana, Mahabharata, Bharat Ek Khoj and Raja Shiv Chhatrapati attracted a very large audience. उसके बाद आपको देखो नेक्स्ट पॉइंट कहाँ से लिखना है, यहाँ पे आना है आपको नीचे, यहाँ पे देखो जो आपका 2.3 में था उसी का पॉइंट रहेगा। क्या लिखना है आपको, serials about ancient monuments, forts, histories of empires and also the history of, uh, culinary arts are watched by a large number of people.
People with great interest. तो यहाँ पे हमारा ये आंसर भी कंप्लीट हो गया है, ठीक है। तो अभी अगले पेज पर चलते हैं। यहाँ पे देखो आपको यहाँ पर अभी क्या दिया हुआ है, यहाँ पे है आपको read the following extract and answer the questions. ये आपको देखो, ये आपको रीड करना है, ये पूरा पैराग्राफ ये रीड करके, और यहाँ पे आपको क्वेश्चन दिया हुआ है उसको आंसर करना है। तो देखो मैं यहाँ पे आपको बताता हूँ क्या रहेगा। पहला क्या है, Akashvani AIR is an integral part of which ministry. तो आपका आंसर देखो इसमें कहाँ पर है, 4.1 देखो यहाँ पर है, क्या रहेगा, ministry of information and broadca-, and broadcasting India, ये आपका आंसर है, ठीक है। अभी देखो सेकंड में क्या है आपको, what was the new name of IBC, इसका आंसर कहाँ पर रहेगा आपका, यहाँ पे देखो यहाँ पर है, क्या है आपका, अ, Indian state broadcasting service ISBS, ठीक है। अभी थर्ड क्या है आपको देखो, in how many regional languages and local dialects are Vividh Bharati programmes broadcasted. तो इसका आंसर आपका देखो यहाँ पर है नीचे लास्ट में क्या रहेगा आपका, in 24 regional languages as well as 146 dialects of Indian languages, ठीक है। लास्ट में क्या देखो आपका, how AIR was named Akashvani, तो इसका आंसर देखो यहाँ पर है, it was named as Akashvani on the suggestion of the famous poet Pandit Narendra Sharma, ठीक है। अभी देखो आपको लास्ट में क्या है, फिफ्थ में आपको है complete the following concept chart. यहाँ पे देखो आपको beginning, background, nature of information programmes, functions, यहाँ पे आपको दिया है न्यूज़पेपर्स, रेडियो, टेलीविजन। तो यहाँ पे आपको फिल करना है। तो देखो जो फिल इसमें करना है, तो जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है आप इसमें से फिल कर सकते हो, यहाँ से आप इसे लिख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है। अभी अगले वीडियो में मैं आपको नेक्स्ट चैप्टर दूंगा, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखो ताकि आपको अगला वीडियो भी मिले। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.